कॉलेज फेरवेल और कॉन्वोकेशन पर आप लोगों ने ग्रैजुएशन गाउन्स और ऐसी ग्रैजुएशन कैप्स तो जोर पहनी होगी बट ये पहनने के पीछे कुछ रीजन है कुछ स्टोरी है वो क्या है है दोस्तो मेरे नाम है पात्नाकपाल ये है इन्फो बंदार और इस वीडियो में हम ये ग्रैजुएशन गाउन्स और ग्रैजुएशन कैप्स की हिस्ट्री जानेंगे और इनको हवा में क्यों चालते हैं उसके बारे में पर जानेंगे तो चलिए फिर बिना देरी करें स्ट् कि खुआ इसकी इस्ट्री शार्ट होती है 12th Century में जब लेक्चर्स के लिए कॉलेजेज नहीं हुआ करते थी उर लेक्चर्स चर्च में हुआ करते थी तो चर्च में प्रॉपर हीटिंग सिस्टम तो होता नहीं था और ठंडी हवाएं भी चलती जैसे जो चर्च का सिस्टम होता है तो अंदर ठंडी हवा और ठंड से बेसिकली ठंड से बचने के लिए लोग लंबे लंबे रोप्स आप जानते हैं ना रोप्स पहनते थे को टाइप होते हैं वो पहनते थे 13th century में Oxford Council के Stephen Langton ने यह declare कि जितने भी लोग जो इन चर्च में पढ़ते हैं या फिर religious duties करते हैं यह लोग इनको अपने रोप्स के उपर एक गाउन भी या फिर एक केप भी पहनना पड़ेगा ताकि वो नॉर्मल लोगों से अलग दिखे तो ऐसे ही यह गाउन पहनने का एक उसका सिंबल बन गए कॉन्वकेशन कैप की हिस्ट्री जो है वो जाती है 14th century में जब जो भी चर्च होता था उसमें अगर आपको पढ़ाना होता था यानि एक टीचर या लेक्टरार बनना होता था तो आपके पास master degree होना compulsory था उसके बिना आप पढ़ा नहीं सकते थे तो जो भी चर्च की authorities होती थी जब भी कोई एक निया लेक्टरार बनता था या फिर बोल सकते आप master degree अपनी complete करता था तो उसको एक gift में एक professional chair एक open book याने खुली किताब एक golden ring और ये cap दी जाती थी तो इस cap का मतलब होता था कि आप एक teacher है आप पढ़ा सकते हैं अब बात रही कि जो graduation caps होती है इनको हम उड़ा को देते हावा में जब भी हमारी को farewell होती है convocation होती है closing ceremony के बाद हम इनको हवा में उड़ा देते हैं तो इसकी history ज्यादा पुरानी नहीं है 20th century की है U.S. Navy से आई है तो ऐसा होता था कि U.S. Navy में जब भी कोई student आते थे तो उनको उनकी mid shipment cap मिलती थी और जब वो graduate हो जाते थे तो उनको उनकी officer cap मिलती थी but 1912 में जो U.S. Naval Academy है Maryland की उसमें यह किया कि students को ही जो final officer cap होती थी वो देना start कर दिया तो इसी खुशी में कि हमें direct officer cap मिली है सारे जो students से उन्होंने जो अपनी mid shipment cap थी वो हवा में उड़ा दी तो यह एक ceremony बनकी और महीं से tradition start हुआ तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को like जरू करेगा इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ जो college में है जिनकी graduation हो चुकी है या फिर होने वाली है या जिन्होंने भी अपनी cap ऐसे उच्छा ली थी हवा में बट उनको इसके पीछे की स्टोरी नहीं पता उनके साथ शेयर जरू करेगा और अगर कोई point जाए गया हो तो comment section में पता है आपको और इंफो बंडार की YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुलिएगा मैंना पात नाकपाल आप देख रहे हैं इंफो बंडार और मैं आप से